Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई रीडिंग, जिसमें आज हम कैंडल वैक्स के थ्रू देखने जा रहे हैं कि आप दोनों एक दूसरे के लिए अब कैसा महसूस कर रहे हैं, आप दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए अब क्या चल रहा है। जिसमें आज हम ग्रीन कैंडल से आपकी एनर्जीज क्या हैं अपने पर्सन को लेकर वो चीज़ें देखने जा रहे हैं, और रेड कैंडल से आपके पर्सन आपके लिए अब करंट में क्या महसूस करते हैं ये चीज़ें देखेंगे। बस आपको यहाँ पर ये ज़रूर ध्यान रखना होगा, रीडिंग जो भी होगी वो जनरल, कलेक्टिव और एक टाइमलेस रीडिंग होगी। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड रीडिंग होगी, जेंडर स्पेसिफिक नहीं होगा, यानी कि लड़का लड़की कोई भी रीडिंग देख सकता है। तो चलिए सबसे पहले आपकी एनर्जी से स्टार्ट करते हैं ताकि आपको आइडिया हो जाए कि क्या ये रीडिंग आप लोगों के लिए है भी या नहीं है, क्योंकि अपनी एनर्जीज़ के बारे में तो आपको डेफिनेटली पता ही होगा। ठीक है गाइस, अगर चैनल पर आप लोग पहली बार आए हैं, आपको रीडिंग पसंद आती है, आप अपने आप को इस रीडिंग से कनेक्ट कर पाते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा। उसके अलग अगर आप मेरे साथ पहले से ही जुड़े हुए हैं तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ में ही कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड देना है आपको उस पर्सन को जिसने आपकी लाइफ में कुछ बेहतर करा है। ठीक है, तो ग्रेटिट्यूड उस पर्सन को आपको देना है, चाहे फिर वो आपके पेरेंट्स ही क्यों ना हो। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। बस याद रखना है जब रीडिंग हो रही हो तो अपने पर्सन का नाम ज़रूर लेना है, स्पेशली जब जब आपके पर्सन की एनर्जी यहाँ पर पड़ी जाएगी, ताकि आप अपने आप को इस रीडिंग से कनेक्ट कर पाए। तो स्टार्ट कर लेते हैं आपकी एनर्जी से। गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए और बताइए क्या है व्यूअर्स की एनर्जीज अपने पर्सन को लेकर। यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए क्या है इस पर्सन की एनर्जीज, गाइड कीजिए। देखिए, आप काफ़ी डिप्रेस्ड एनर्जीज़ में मुझे दिखाई दे रहे हो। बेसिकली आपका डिप्रेशन की वजह यहाँ पर ये है कि आपने जिससे दोस्ती करी है उसने ही आपकी दोस्ती को तोड़कर रखा है, आपको तोड़कर रखा है। जो चीज़ें ना आपको डिप्रेशन की तरफ लेकर जा रही हैं, जो चीज़ें आपको रुला रही हैं, जो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट करा रही हैं। मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपके दिल और दिमाग में डेफिनेटली हर वक्त आपके पर्सन चलते रहते हैं, उनके साथ बीते हुए आपके पल चलते रहते हैं और आपको ये लगता है कि पास्ट में तो ये इतने अच्छे थे, इतनी अच्छी दोस्ती थी, इतना अच्छा कनेक्शन था आप दोनों के बीच में, फिर सडनली ये सब चीज़ें कहाँ से आ गई हैं।
सडनली ये चीज़ें क्यों इस वे में मूव कर रही हैं, क्योंकि यहाँ पे ये देखिए ओ तो बन रहा है लेकिन अदर डायरेक्शन में चल रहा है। जो चीज़ें आपके मन में चलती हैं कि ऐसा मूवमेंट तो हो रहा है लेकिन मेरी तरफ क्यों नहीं हो रहा है, वो चीज़ें आपको बहुत परेशान करती हैं, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट दिलाती हैं। आप अपने पर्सन से सच्चा प्यार यहाँ पर करते हो और आपको ऐसा फील होता है या ऐसा है भी कि आप इस पर्सन के ट्विन फ्लेम और सोलमेट हो, तो आपके मन में ये चीज़ें चलती रहती हैं कि जब मुझे इन सब चीज़ों का एहसास हो रहा है, मैं इन चीज़ों को फील कर पा रही हूँ या पा रहा हूँ, तो मेरा सामने वाला जो पार्टनर है, मेरा जो ट्विन फ्लेम या सोलमेट है, वो इन चीज़ों को क्यों नहीं समझ पा रहा या पा रही। आपके मन में ये चीज़ें चलती रहती हैं कि मैंने इस रिश्ते में बहुत कुछ दिया, बहुत एफर्ट करे, बहुत ज़्यादा ऑनेस्टी इस रिश्ते में निभाई, फिर सामने वाले ने मेरे साथ डिसऑनेस्टी क्यों करी या उसने इस रिलेशनशिप को इतना ख़राब क्यों करा या एक डिसीज़न ले लिया तो वो बिना मेरी राय के, बिना मुझसे पूछे, बिना मुझसे डिस्कस करे क्यों इतना बड़ा डिसीज़न ले लिया। जो चीज़ें आपको कहीं ना कहीं नेगेटिव करती हैं, जो चीज़ें आपको काफ़ी परेशान करती हैं और वही चीज़ें आपका फोकस यहाँ पर डाइवर्ट करती हैं, ठीक है। यानी कि आपको लगता है कि मैं हर एक बात शेयर करती थी या करता था, डिसीज़न लेने से पहले हर एक बात मैं बोलता था या थी, फिर उस बंदे ने ना या बंदी ने इतना बड़ा डिसीज़न अपने आप कैसे ले लिया। और वही चीज़ें आपको ऐसा रियलाइज़ कराती हैं, आपके मन में ये थॉट लेकर आती हैं कि शायद इस इंसान ने मुझसे सच्चा प्यार करा ही नहीं जितना मैंने करा, वो शायद मेरे लिए शुरुआत से प्रैक्टिकल था या थी, उसके दिल में मेरे लिए वो फीलिंग्स नहीं थी, तभी उसे मूव ऑन करने में, मुझसे दूर जाने में इतना वक्त नहीं लगा। आपके मन में इस तरह का गुस्सा, इस तरह की फ्रस्ट्रेशन चलती है कि उस इंसान को मेरी करी हुई, मेरे द्वारा इस रिश्ते में दिया हुआ केयर हो, सपोर्ट हो, इमोशनली सपोर्ट हो, प्यार हो, फाइनेंशियली सपोर्ट हो, वो सब भी याद नहीं आया क्या, जो उसे मूव ऑन करने में इतना वक्त भी नहीं लगा। जो चीज़ें एटली आपके मन में ना कहीं ना कहीं गिल्टी फील कराती हैं इस चीज़ को लेकर कि मैंने ऐसे इंसान पर भरोसा क्यों करा, मैंने ऐसे इंसान को अपनी लाइफ में न्योता क्यों दिया या मैंने उससे प्यार क्यों करा। तो वो चीज़ें ना आपको गिल्ट में ले जाती हैं कि शायद मेरी ही गलती थी जो मैंने इसे इतने राइट्स दे दिए, ठीक है, कि मैंने क्यों प्यार करा, क्यों मैंने ऐसे इंसान से होप रखी। वो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा बर्डन जैसी लगती हैं, वो चीज़ें, वो बातें जो आप ही के मन की हैं, स्ट्रेस में भी डालती हैं। यानी कि आप अपने मन में खुद ये चीज़ें सोचते हो और ख़ुद उस चीज़ का प्रेशर लेते हो और ख़ुद रोते हो। रोने की एनर्जीज बहुत ज़्यादा आ रही है आपकी साइड से, आप बहुत रो रहे हो, बहुत मिस कर रहे हो और ये रोने वाली एनर्जी ना गुस्से के साथ आपके आंसू निकल रहे हैं।
अपने पे भी गुस्सा, सामने वाले पे भी गुस्सा है, ये चीज़ें हैं। आपके मन में एक गुस्सा है इस पर्सन को लेकर कि अब अगर बात करे तो ये खुद करे, अगर ये शुरुआत करे, चीज़ों को सही करे तो खुद करे, अब मैं अपने आप से कोई एफर्ट नहीं करूँगी या करूँगा, तो वो गुस्सा भी आपके मन में चलता रहता है इस पर्सन को लेकर। मुझे देखिए यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि इस पर्सन के साथ क्या है कि इस पर्सन ने ना जो चीज़ें आपसे शेयर करनी चाहिए थी, जो बातें आपसे डिस्कस करनी चाहिए थी, उसकी बजाय इस पर्सन ने सबसे करी है, आपसे ही नहीं करी। जो चीज़ें भी आपको काफ़ी परेशान करती हैं, रुलाती हैं, आपको ऐसा लगता है कि मेरा यहाँ पर राइट था, मुझे ये चीज़ें बतानी चाहिए थी, मुझसे डिस्कस करनी चाहिए थी, लेकिन मुझसे डिस्कस करने की बजाय इस पर्सन ने सबसे करा है। जो चीज़ें आपको गुस्सा भी दिलाती हैं, जो चीज़ें आपको रुलाती भी हैं, परेशान भी करती हैं, यानी कि आपकी ऐसी एनर्जीज आ रही है कि कभी तो आपको इस पर्सन पे प्यार आता है, ठीक है, जिस मामले में आपको लगता है कि चीज़ें सही हो जाएंगी, रिश्ता सही हो जाएगा। कभी आपको गुस्सा आता है, वो गुस्सा आसपास के लोगों पर भी निकलता है आपका। कभी आपको जेलेसी भी फील होती है इस पर्सन पे, जैसे अगर ये काफ़ी खुश होकर दिखा रहे हैं, फ़ोटो डीपी डाल रहे हैं, तो वो चीज़ें आपको जेलेसी भी फील कराती हैं। तो आप अभी खुद अपने स्टेबल माइंड में नहीं दिख रहे हो, आप काफ़ी ज़्यादा परेशान एनर्जी में, इसे कह सकते हो डिप्रेस्ड हो। आपको खुद नहीं समझ में आ रहा कि मुझे कौन से इमोशंस के साथ रखना है अपने आप को, जो चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं, ठीक है। यहाँ पर लेटर जी एफ मुझे दिख रहा है, एल दिख रहा है, आई दिख रहा है, नंबर सिक्स यानी कि जून मंथ दिख रहा है। आपके पर्सन या आपसे किसी भी तरह से ये नंबर या ये मंथ रिलेट कर सकता है। देखिए मुझे बेसिकली यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि आप ना अपना फोकस चेंज करने की कोशिश कर रहे हो, चाहे फिर न्यू जॉब करके या न्यू स्टडी करके, कोई स्टडी वगैरह कर रहे हो और चेंज करने की कोशिश कर रहे हो। कुछ वक्त करते भी हो, कर भी पाते हो, मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ नहीं कर पा रहे हो, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम आप नहीं कर पा रहे हो। मोस्ट ऑफ द टाइम ना आपका ध्यान डाइवर्ट भी हो रहा है, ये भी है। विल पावर को, अपने आप को बहुत कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हो, पर नहीं हो पा रहा है आपसे पूरी तरह से। क्योंकि जब आप सोचते हो कि अब मैं इस पर्सन के बारे में नहीं सोचूंगी या सोचूंगा, आपका गुस्सा ही आपको इस पर्सन की याद दिलाता है, ये एनर्जीज भी है। तो आपने इस पर्सन को कहीं ना कहीं अपनी फ्रस्ट्रेशन में, गुस्से में, नाराज़गी में शामिल आज भी कर रखा है। काफ़ी काला धुआं यहाँ पर निकलता हुआ मुझे दिख रहा है, जो आपके मन में चलता है कि कैसी नेगेटिविटी इस रिलेशनशिप में आ गई आप लोगों के बीच में, जो चीज़ें कहीं ना कहीं दिल को चीर जाती हैं आपकी, ये भी एनर्जीज़ है।
सही आप डेफिनेटली करना चाहते हो, ये बातें बिल्कुल भी ऐसे नहीं है कि आप नहीं करना चाहते हो, बट आपके साथ ये हो रहा है कि आपको अब हालातों के आगे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है कि अगला अगर नहीं चाह रहा है, अगला अगर चीज़ों को सही करने नहीं करने के लिए एफर्ट नहीं कर रहा है, तो आप उस चीज़ को लेकर कॉम्प्रोमाइज़ भी कर रहे हो कि ठीक है अगला नहीं कर रहा है तो फिर मैं क्या कर सकती हूँ, ज़बरदस्ती तो मैं इस रिश्ते में इसको नहीं लेकर आ सकती हूँ या आ सकता हूँ। तो वो थॉट भी आपके मन में चलते हैं। तो आप ना अपने आप को मजबूरी में आकर इस पर्सन से अपने आप को दूर कर रहे हो, वो आपके मन में चलता भी है और वो आपके हालात भी मुझे काफ़ी हद तक दिख रहे हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा इमोशंस को हाइड करते हो आप, एक ऐसे इंसान बन गए हो जो अपनी बातों को, अपनी फीलिंग्स को, अपने दर्द को, तकलीफ़ को शेयर नहीं करना चाह रहे हो, बताना नहीं चाह रहे हो या बता नहीं रहे हो, वो भी एनर्जीज दिख रही है। काफ़ी मिस्टीरियस टाइप के बनकर रहना चाह रहे हो आप, ये एनर्जीज मुझे आपकी साइड से दिख रही है, ठीक है। देखिए यहाँ पर नंबर सिक्स मुझे दिखाई दिया, आपके पर्सन या आप में से किसी से भी ये रिलेट कर सकता है। ऐसे दिखाते हैं आपको, ये रहा नंबर सिक्स जो टूट गया। जून मंथ है, जी लेटर है, सी लेटर है, आपके पर्सन या आपके नाम से रिलेट कर सकता है। यहाँ पर ये दिख रहा है कि लाइफ बहुत स्लो मूव कर रही है, एकदम कछुए की तरह। बहुत समझदारी से चल तो रहे हो, बहुत समझदारी से चीज़ों को डील तो कर रहे हो, बट वो समझदारी ना इतनी काम नहीं आ रही है आपको, ऐसा भी फील होता है। बहुत ज़्यादा अपने आप को पत्थर दिल बना लिया है, किसी पे भरोसा नहीं करना है, किसी से बात नहीं करनी है, किसी को मेरे दिल में क्या चल रहा है, कितना तूफान मेरे दिल में चल रहा है, वो चीज़ों का पता नहीं लगने दूंगी या दूंगा, वो एनर्जीज़ मुझे आपकी साइड से दिख रही है, ठीक है। तो ये तो रही आपकी क्या एनर्जीज़ हैं इस पर्सन को लेकर या ओवरऑल आपका क्या सोचना है। अगर आपसे ये पार्ट रेजोनेट करता है, मिलता है, तो नेक्स्ट पार्ट भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब रेड कैंडल से आपके पर्सन की एनर्जीज देख लेते हैं कि उनका आपको लेकर क्या सोचना है, इस कनेक्शन को लेकर क्या सोचना है और ओवरऑल उनके मन में क्या चल रहा है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जब आपके पर्सन की एनर्जीज चेक कर रही हूँ तो अपने पर्सन का नाम आपको ज़रूर लेना है ताकि आप अपने आप को इस रीडिंग से कनेक्ट कर पाएँ। और उसके बाद भी लगता है कि नहीं उसका ऐसा नहीं सोचना होगा तो डेफिनेटली नहीं सोचना होगा, उसके बाद आप रीडिंग को वहीं पर स्टॉप भी कर सकते हो, ये भी है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं, एनर्जीज वाइस वर्सा भी हो सकती हैं और आपको पता है कि आपकी क्या एनर्जीज हैं, इस चीज़ का भी आपको खास ख्याल रखना है। चलिए देख लेते हैं, गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए और बताइए व्यूअर्स के पर्सन का क्या सोचना है इनको लेकर। यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए।
आई थिंक आपको आवाज़ सुनाई दी होगी कैंडल की। काफ़ी एग्रेसिव एनर्जी मुझे इस पर्सन की साइड से भी दिख रही है, जैसे कि आसपास के लोगों पर फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा तो ये भी निकाल रहे हों, ये एनर्जीज मुझे इस पर्सन की दिख रही है। काफ़ी स्ट्रेस में ये पर्सन है, क्योंकि ये पर्सन ना एक्चुअली में अपनी लाइफ में कोई मूव कर नहीं पा रहे, कोई स्टेप ले नहीं पा रहे हैं या आपकी तरफ से हो नहीं पा रहा है, जो चीज़ें इस पर्सन को काफ़ी स्ट्रेस में डालती हैं। तो काफ़ी एग्रेसिव और काफ़ी स्ट्रेसफुल एनर्जी मैं इस पर्सन की साइड से फील कर रही हूँ। सी लेटर डेफिनेटली यहाँ पर काफ़ी लोगों से रिलेट करता है और आई लेटर भी है। ये पर्सन आपको स्पाई करते हैं, आपकी छानबीन करते हैं, आपके बारे में तहकीकात कर रहे हैं कि क्या आप किसी और के साथ रिलेशनशिप में हैं या आपकी लाइफ में क्या चल रहा है उस चीज़ को लेकर, ठीक है। ये पर्सन स्ट्रेस इस चीज़ का ले रहे हैं कि ये आपके लिए, अपने प्यार के लिए या इस कनेक्शन के लिए तो कुछ कर नहीं पा रहे हैं और इन्हें भी मजबूरी में आकर, इन्हें भी हालातों के आगे झुकना पड़ रहा है, जिस रीज़न की वजह से इन्हें मूव ऑन करना पड़ रहा है। अल्टीमेटली ये पर्सन डेफिनेटली मूव ऑन नहीं करना चाहते, ना चाह कर भी ये मूव ऑन कर रहे हैं। जो चीज़ें ये स्ट्रेस की तरह ले रहे हैं, जिन चीज़ों से इन्हें स्ट्रेस भी आ रहा है। यहाँ पर नंबर थ्री मुझे दिखाई दिया, यानी कि मार्च मंथ पास्ट में, यानी कि बीते हुए कल से आपसे ये नंबर या ये मंथ रिलेट करता होगा। कुछ मेजर आपकी लाइफ में इस मंथ में या तीन नंबर से रिलेट कर रहा होगा। ये पर्सन जो भी इन्होंने करा, ठीक है, जैसे आपसे मूव ऑन करे, जो भी डिसीज़न लिया, उस चीज़ से रिग्रेट इस पर्सन की एनर्जीज में भी मुझे दिख रहा है। नंबर टू यानी कि फरवरी मंथ, हो सकता है दो साल हो गए हो आप लोगों को सेपरेट हुए हुए, या वो मंथ फरवरी था, उसकी भी पॉसिबिलिटी दिख रही है, क्योंकि ये पर्सन उस वक्त को जब इन्होंने आपको खोया था, ठीक है, जब इन्होंने ये डिसीज़न ले लिया था दिमाग से या आपको अपने डिसीज़न को बता दिया था कि भाई मैं आपसे मूव ऑन कर रहा हूँ या कर रही हूँ और मैं इस रिश्ते को आगे कंटिन्यू नहीं कर सकता या कर सकती, उस चीज़ के बारे में ये बहुत ज़्यादा सोचते हैं और उस चीज़ को जितना सोचते हैं उतना ज़्यादा ये पर्सन अपने आप को हेल्पलेस फील करते हैं। देखिए, मुझे यहाँ पर बेसिकली आप लोगों के बीच में इस पर्सन ने ये जो डिसीज़न लिया है वो वजह पेंटिकल्स दिख रही है, पैसा दिख रहा है। तो हो सकता है आप लोगों का स्टेटस डिफरेंट हो, कास्ट, ट्रेडिशन, यानी कि आप लोगों के बीच में कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं, या तो वो पैसे से रिलेट कर रही है, इस रीज़न की वजह से अलग हुए हैं, या फिर डिफरेंसेस आप दोनों के बीच के, कास्ट, ट्रेडिशंस, परंपरा। तो ये पर्सन उस वजह को भी सोच रहे हैं कि इस वजह की वजह से ये आपसे दूर हुए हैं। जो चीज़ें ना इस पर्सन के दिमाग में एक फ़ाइट कर देती हैं, जो गुस्सा दिला देती हैं, जैसे होता है ना कि मैं किस वजह से दूर हो रहा हूँ या हो रही हूँ अपने प्यार से।
और उसी चीज़ को लेकर ये पर्सन काफ़ी हद तक सोचते हैं कि ये गलत डिसीज़न ले रहे हैं या ऑलरेडी ले लिया इन्होंने। दोनों ही सूरतों में इन्हें ऐसा लग रहा है कि गलती तो यहाँ पर हो गई है। देखिए, मुझे यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि इस पर्सन के मन में एक फ़ाइट चल रही है कि आप दोनों मूव तो कर रहे हो, दोनों की लाइफ में मूवमेंट डेफिनेटली है, ऐसा नहीं है कि दोनों के अलग-अलग होने से दोनों की लाइफ वहीं पे रुक गई है। दोनों इंडिविजुअली चल रहे हैं लेकिन साथ नहीं चल रहे हैं। उन चीज़ों का गुस्सा इस पर्सन के मन में मुझे काफ़ी हद तक दिख रहा है। अपने ऊपर ही जैसे फ्रस्ट्रेशन होती हो इस पर्सन को। इस पर्सन के मन में ना एक ऐसे थॉट चल रहे हैं कि मुझे भागना है दो तरह से, या तो आपकी तरफ रीयूनियन का ऑफर लेकर सब चीज़ों को छोड़ छाड़ कर, या सब लोगों को छोड़कर जिसमें आप भी शामिल हो, ठीक है। तो उस तरह की फ़ाइट इस पर्सन के मन में खुद चल रही है कि मैं बस मुझे भागना है, चाहे फिर कैसे भी हो, उसके लिए आगे मुझे नहीं पता क्या होना है क्या नहीं होना है, बिल बस रिस्क लेना है और बस भागना है, चाहे आपके साथ या आपके बिना भी, पर यहाँ नहीं रहना है। वो एनर्जीज इस पर्सन की काफ़ी ज़्यादा फील हो रही है। देखिए, ये पर्सन जो आपसे बात नहीं कर रहे हैं ना, किसी पॉइंट पर ये अपने आप को डिफेंड करते हुए भी मुझे दिख रहे हैं। एज एन इन्हें ऐसा लग रहा है कि आपसे बात करेंगे तो कहीं ना कहीं पॉइंट इनकी साइड ही होगा, इनकी तरफ ही आपका पॉइंट होगा, या रिश्ते ख़त्म होने की जो वजह है ये खुद ही है, और जो बर्डन ना ये ले नहीं पाएंगे। या फिर अगर बाई चांस ये आपको कॉल कर लेते हैं और आप अब बोल दोगे कि नहीं अब मुझे नहीं रहना है इस रिश्ते में, जो चीज़ें इस पर्सन को और ज़्यादा दर्द दे जाएंगी, जो चीज़ें इस पर्सन को और पिंच कर जाएंगी। एज इन कि अभी तो एक माइंड में सेट है कि जो रिश्ता ख़त्म हुआ इन्होंने करा है, इनकी तरफ से ये डिसीज़न है, लेकिन आपसे बात करके आपने भी वो बात बोल दी तो वो चीज़ें और हर्ट कर जाएंगी। तो ये वजह भी है इस पर्सन की आपसे ना बात करने की, जो चीज़ें इस पर्सन के कॉन्फिडेंस को तोड़ देंगी, जो अभी तक फिर भी थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस है कि चलो मैंने ही डिसीज़न लिया, क्योंकि आपको पता है जो पर्सन मूव ऑन कर रहा होता है या कर रही होती है ना, उसे फिर भी कम दर्द हो रहा होता है बजाय उसके जो बैठा हुआ उसका इंतज़ार कर रहा होता है या होती है। और आप वो हो, आप वेटिंग मोड पर हो, आप इंतज़ार कर रहे हो और जाने वाले ये हैं, चेज़र रनर ये है, चेज़र आप हो। तो चेज़र ज़्यादा पेन, ज़्यादा सफ़र फील करता है, तो ये वो नहीं बनना चाह रहे हैं, ठीक है, इसीलिए आपसे बात नहीं करते। काफ़ी ज़्यादा इनसिक्योरिटी इस पर्सन के मन में है कि ये अगर आपके साथ रिश्ते में नहीं रहे तो आपकी लाइफ में ऑब्वियसली कोई और आएगा, आपकी लाइफ में आपकी शादी किसी से हो जाएगी। तो चांसेस है कि ये पर्सन अगर इन एंड आउट करते हैं तो वो इनसिक्योरिटी की वजह से करते हैं कि आपके साथ खुद भी नहीं बन पा रहे हैं और जब किसी और को देख लेते हैं आपके साथ तो वो इन्हें, इनसे देखा नहीं जाता। तो अगर आपके पर्सन इन एंड आउट कर रहे हैं तो उसकी वजह है इनकी इनसिक्योरिटी। अपने इमोशंस को ये पर्सन बिल्कुल भी बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं। समझ बहुत रहे हैं क्या गलत हुई, क्या गल, गलती हुई, सुधारना कैसे है, लेकिन बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं या उसके लिए मूवमेंट नहीं ले पा रहे हैं। ये एनर्जीज भी इस पर्सन की है। ये पर्सन ना उस मुकाम तक पहुँच गए हैं जहाँ पर इन्हें ना रिस्क लेने से भी घबराहट होती है, इनका दिल बहुत ज़्यादा घबराने लगता है, वो भी दिख रही है। एक दहशत सी इस पर्सन के अंदर हो जाती है जब भी ये ऐसा सोचते हैं, मतलब कि मुझे रिस्क लेना पड़ेगा या मैं रिस्क लूँ या ना लूँ, तो एक मन में दहशत सी पड़ जाती है इस पर्सन के। ये एनर्जीज भी है। देखिए मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है जैसे आप अपनी फीलिंग्स बता नहीं रहे हो, अपने अंदर छुपा कर रख रहे हो, ये पर्सन अपने आसपास के लोगों को बता रहे हैं, लेकिन जो इनके आसपास के लोग हैं वो कहीं ना कहीं, जैसे देखो रोते तो ये भी है, लेकिन ये अपनी बातें, दिल की बातें किसी को बता रहे हैं, बट आसपास के लोग ना इन्हें और आपको मिलाने में सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, बस वो इन्हें वहाँ पर ही दिलासा दे रहे हैं, वहाँ पर ही संभाल रहे हैं। यानी कि इनके अंदर हिम्मत नहीं जगा रहे हैं कि अगर तुम्हें इतनी याद आती है, इतना प्यार है तुम्हें, इतनी ही फीलिंग्स है, तो तुम ट्राई करो, बात करने की कोशिश करो, मूव करने की कोशिश करो। वो लोग ये नहीं समझा रहे हैं, बस वो इन्हें यहीं पर दला, दिलासा दे रहे हैं कि नहीं चलो ठीक हो जाएगा, वक्त लगेगा, लेकिन अल्टीमेटली चीज़ें सही हो जाएंगी। तो इसी रीज़न की वजह से भी ये पर्सन चुप बैठे हैं, ठीक है, कि खुद से तो डिफेंड कर ही रहे हैं, लेकिन आसपास जिनसे शेयर कर रहे हैं वो भी इन्हें डिफेंड कर रहे हैं इस तरह से, और ऊपर से रिस्क लेने की एनर्जीज में ये नहीं है। फोकस इस पर्सन का भी मुझे नहीं लगता हुआ दिखाई दे रहा, एज एन कि इनका भी ऐसा हो गया है कि कहीं ध्यान ही नहीं लगता, कहीं मन ही नहीं लगता, बहुत मिसिंग एनर्जीज डेफिनेटली इनकी है। देखिए नंबर थ्री मुझे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए दिख रहा है, और मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि इस पर्सन ने ना अपनी ज़िंदगी को काफ़ी उलझा कर रख रखा है, अपने थॉट्स को काफ़ी उलझा कर रख रखा है, और सुलझाने के पास जिसके पास जाते हैं वो तो खुद ही पोपट है। तो वो एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। तो आज की इस रीडिंग का यही सवाल था, you versus them, आप दोनों एक दूसरे के लिए क्या सोच रहे हो या आप दोनों के मन में क्या चल रहा है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो, आप इस रीडिंग से अपने आप को कनेक्ट कर पाए हो या इस रीडिंग के माध्यम से आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिली हो।
अगर आपको रीडिंग पसंद आती है, इसके मामले में आपको किसी तरह से कोई क्लियरिटी मिलती है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स आप लोगों के लिए ला सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.